इस बार चुनाव में एक बड़ा मुद्दा था सनातन, और इसके बाद जो ना, नाम आए चुनावों से, छत्तीसगढ़ से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, उन नामों को जोड़ करके एक शेर बांधा है, देखिएगा कैसा लगता है। छत्तीसगढ़ में विष्णु विष्णु, एमपी में मोहन मोहन, राजस्थानी माटी में भी भजन हमारा गूंजेगा, राजस्थानी माटी में भी भजन हमारा गूंजेगा। और एक जो नतीजा आया अभी इसी हफ्ते, उस नतीजे पे एक शेर सुनना। न्यायालय ने कश्मीर की कलियों को महकाया है। जहां पर संवेदनशील शेर हो वहां पर कैसे ताली बजाना है आपको पता है। न्यायालय ने कश्मीर की कलियों को महकाया है, जल्दी ही पीओके में अपना जयकारा गूंजेगा, जल्दी ही पीओके में अपना जयकारा गूंजेगा। और ये नोटों के बंडल मिलने के बाद का एक शेर, उस पर भी आप सबका आशीर्वाद। मोदी जी की गारंटी है, हर पाई वापस लेंगे, गांव गली में भ्रष्टाचार विरोधी नगमा गूंजेगा। और एक, एक उधर से एक टिप्पणी आई है कर्नाटक से, मैंने उसको लिया है, सुनिएगा। कर्नाटक वाले कुमार की बातों में सच्चाई है, लगता है कि जल्द वहां जय जय भाजपा गूंजेगा। और काश, बहुत धन्यवाद। अंतिम शेर विदा आपसे। कश्मीर से रामेश्वर तक, भुज से डिब्रूगढ़ तक, बस 24 में बीजेपी की जय का एक तारा गूंजेगा। बहुत बहुत अभिनंदन, आभार, शुक्रिया।
भाई भैया वाह भाई वाह हो गया, निकल आ जाओ भैया वाह।
पाजी, पाजी बहुत शानदार लग रहे हो, आपका कोट बहुत बढ़िया लग रहा है, very handsome, looking like a wow.
ये क्या कह दिया आपने? तीन दिन तक नाचेंगे ये।
ये ये भाजपा, ये भाजपा ऐसे ही मस्का लगा लगा करके ना पार्टी चेंज कराती है
जी।
कि सत्ता और जनता से बहुत दूर हो गए हो, मुश्किल है वापसी अब पुरानी साख की। और पद यात्रा करो या चलो रोज सर केवल, पार्टी रहनी है बस वो ही पात ढाक की।
हाँ।
कि सुनो कांग्रेसियों, तुम बड़े बोल मत बोलो, कैसे बराबरी करोगे भाजपा की धाक की। और 24 में सत्ता और जीत की तो बात छोड़ो, सिर्फ रखवाली करो कांग्रेसी नाक की।
बहुत बढ़िया।
तुम ये चिंता छोड़ो कैसे बचेगी डेमोक्रेसी, और नाक कटी तो सोचो कांग्रेस फिर लगेगी कैसी कैसी।
पूरे प्रकरण से एक चीज तो समझ में आ गई, आप लोगों को शायद समझ में आई ना होगी, अब समझ में आ गई होगी। और क्या सुनिएगा, किसी के भाषणों में रोज मनोरंजन निकलता है। कहां से क्या निकल रहा है और कांग्रेस की सच्चाई। किसी के भाषणों में रोज मनोरंजन निकलता है, किसी की यात्रा से ढोंग वाला फन निकलता है। हमें साहू ने समझाया, समझ में आ गया हमको, मोहब्बत की दुकानों से ही काला धन निकलता है, मोहब्बत की दुकानों से ही काला धन निकलता। अगर ऐसी और भी धन ऐसे निकले तो मैं इस मोहब्बत की दुकान को ज्वाइन करना चाहता हूं। कहां आना है बता दीजिए। इसलिए ये इनके जो छिपे हुए कर्म है ना, वो जनता देख लेती है और फिर ये गाना गूंजता है, हर ओर मोदी है, पुरजोर मोदी है, राहुल का अनुभव तो कच्चा लगता है, मोदी ही जनता का सेवक सच्चा लगता है, हर ओर मोदी है, पुरजोर मोदी है। मोदी जी इस कुर्सी पर है जब तक, हाँ जब तक, कांग्रेसियों के दिल में रहेगी धक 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 धक। मोदी जी इस कुर्सी पर है जब तक, हाँ जब तक, कांग्रेसियों के दिल में रहेगी धक धक। सब तीन राज्य के सीएम पे थे अटके, हाँ अटके, मोदी जी ने सबको दिए हैं झटके। ज्योतिष भी सामने उनके बच्चा लगता है, मोदी जी का ये तेवर ही अच्छा लगता है। हर ओर मोदी है, पुरजोर मोदी है। मंदिर की चुनौती देकर भड़काया भड़काया, लो मोदी जी ने मंदिर है बनवाया बनवाया। कोई रोक सके तो रोके, हाँ रोके, भारत में मिलेगा जल्दी ही पीओके, भारत में मिलेगा जल्दी ही पीओके। चौबीस में फिर फूल का खिलना पक्का लगता है, मोदी ही जनता का सेवक सच्चा लगता है। हर ओ, सब लोग साथ गाइए, हर ओर मोदी है, पुरजोर मोदी है, राहुल का अनुभव तो कच्चा लगता है, मोदी ही जनता का सेवक सच्चा लगता है। Very very thank you, very very बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
फैंटास्टिक, फैंटास्टिक। एक किताब खरीदी मैंने, उस किताब से मुझे पता चला एक इंसान है जो सपने तो पीएमओ के देखते हैं लेकिन एएम और पीएम में फर्क नहीं कर पाते।
मेरे बारे में कुछ हाँ,
ये ये वही इंसान है जिनको बड़े प्यार से उनकी मोहब्बत की दुकान और उनको बड़े प्यार से एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, वो तेरह करूं <laughs> गिन गिन के तेरह बार लॉन्च किया गया और तेरह बार वो रॉकेट क्रैश हो गया।
गिन गिन के
वो रॉकेट क्यों क्रैश हो गया?
नहीं, ऐसा नहीं, जब भी ये रॉकेट लॉन्च करने वाले होता है इसका फ्यूज कंडक्टर मोदी जी ले जाते हैं।
वो रॉकेट में फ्यूज, वो रॉकेट में फ्यूज था ही नहीं, फ्यूज था ही नहीं। और जितना ज्यादा पता चलता है ना उस रॉकेट के बारे में, उतना लगता है कि भाई लोकतंत्र में खुश है हम, इस वंशतंत्र का हिस्सा नहीं बनना।
वो उस महिला के पुत्र हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री की कुर्सी का त्याग किया। तो ये जिस भुलाए में मोदी जी को कुर्सी से चिपक चिपक कर इतने चिपक गए हैं कि ना देश के युवा को कुछ दे रहे, ना महिलाओं को कुछ दे रहे, ना किसानों को कुछ दे रहे, दे रहे तो सिर्फ जुमले बांट रहे हैं।
कांग्रेस ने इस समय जो जो किया पिछले कुछ दिनों में, कांग्रेस के लिए सब कुछ बदल गया है। वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, कहावतें बदल गई, सब कुछ बदल गया। क्या क्या बदला सुनो आप।
हाँ,
तीन राज्यों के परिणाम से पार्टी चमत्कृत हो गई। वैसे तो चारों खाने चित्त होते हैं, पर कांग्रेस आठों खाने चित्त हो गई। आ, आठों खाने चित्त हो गई। कांग्रेस के संदेश को जांच एजेंसियों ने आत्मसात कर लिया। सबने कहा धीरज धरो, धीरज धरो। ईडी ने धीरज साहू को धर लिया। ईडी ने धीरज साहू को धर लिया। खुद में ही लठ बजे, बाहर वाले चोट क्या देंगे? लोग कांग्रेस को भाव नहीं दे रहे, वोट क्या देंगे?
भाई वाह, कमाल।
लोग कांग्रेस को भाव नहीं दे रहे, वोट क्या देंगे? भाजपा नई पीढ़ी के पौधों को सींच रही है और कांग्रेस पुरानी खटारा पंचर गाड़ियां ही खींच रही है।
हाँ बिल्कुल सही है,
ये बढ़िया बात है भाई तेरी, सही बात है।
बहुत बढ़िया,
अगर मुकाबला करना है तो संगठन को बदलाव की तरफ मोड़ दीजिए, वरना 24 क्या 44 तक जीतने का ख्वाब छोड़ दीजिए।
हाँ।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
थोड़ा सा भाजपा का साउथ से सुपड़ा साफ पर भी चर्चा कर लीजिए।
साउथ में भाजपा की कितनी सीटें और कांग्रेस की कितनी है डॉली जी? जिस सुपड़ा साफ की आप बात करते हैं वो राहुल जी की तरह डेटा चेक करे बिना बोल देते हैं।
देखिए, अंधे होकर नहीं, आप बस बारंबार प्रहार करो, कैसे जीते हो आप पुनः इस पर जरा विचार करो। बेशक सीटों के अंक गणित में बाजी मार गए हो तुम, पर वोट ज्यादा पड़े हमारे, इसको भी स्वीकार करो। आज नहीं तो, आज नहीं तो कल सीटों के सीटें भी ज्यादा आने वाली है। बीजेपी तैयार रहो, अब सत्ता जाने वाली है।
वाह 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 वाह, बहुत।